Hello everyone, welcome to my channel tips on mathematics. तो हम जो है thermodynamics के आज के इस लेक्चर में हम सीखेंगे zeroth law of thermodynamics, ठीक है ना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, और काफ़ी बार इसको जो है पूछा जाता है। बट zeroth law को हम सिर्फ डेफिनेशन की मदद से अगर हम पढ़ने की कोशिश करेंगे तो बहुत छोटा सा है, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा लगता नहीं है कि उसमें है, बट उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट है उसको हमें जो है समझना है कि zeroth law actual में बोलना क्या चाह रहा है। बट zeroth law को समझने से पहले हमें जो है कुछ बेसिक बातें जाननी पड़ेंगी, जैसे कि हमारे पास है थर्मोडायनेमिक्स वॉल्स, ठीक है, थर्मोडायनेमिक वॉल्स हो गए, उसके बाद thermal equilibrium, और फिर जाकर हम समझेंगे लास्ट में zeroth law, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, थर्मोडायनेमिक वॉल को समझना है। थर्मोडायनेमिक वॉल मतलब आप समझ लो दीवार। अब जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ डिस्कशन किया था सिस्टम का, ठीक है, सिस्टम क्या होता है, जो भी चीजें आप देख रहे हो अपने आसपास में, अपने सराउंडिंग में, जो भी मशीन है, है ना, जो भी है, तो कोई भी ऑब्जेक्ट हो तो वो आपका, आप समझ सकते हो कि वो एक सिस्टम है, ठीक है। अब मैं जैसे कि एक बात कर रहा हूँ, ये कोई एक कंटेनर है या फिर कोई एक डब्बा है, आप समझ लो ये कोई एक डब्बा है, है ना। अब इसके जो वॉल्स है, वॉल्स मतलब क्या होता है, दीवारें होते हैं, मैंने आपको बताया था बाउंड्रीज, सिस्टम की बाउंड्रीज। तो ये एक सिस्टम है, हम ये मान के चलते हैं, ठीक है, यहाँ समझना है हमें थोड़ा सा बस खाली। अब वॉल्स देखिए हमारे पास जो है ना दो प्रकार के वॉल्स होते हैं, ठीक है। तो पहला जो है हमारा diathermic wall, diathermic wall। Diathermic wall को हम जो है इन जनरली कंडक्टिंग बोल सकते हैं, कंडक्टिंग वॉल, ठीक है। मतलब कंडक्टिंग वॉल का मतलब आप सीधा समझ लो heat can be transferred, heat can be transferred, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे डायथर्मिक वॉल मतलब ऐसा वॉल जिसमें से हीट जो है आपका पास हो सकता है, ठीक है, चाहे वो सराउंडिंग में हो या फिर XYZ कहीं पर भी हो, डजेंट मैटर। तो आप समझ लो सिस्टम है, सिस्टम की अगर बाउंड्री डायथर्मिक हुआ तो उससे हीट क्या हो सकता है आपका ट्रांसफर हो सकता है दूसरे सिस्टम में, आप ये समझ सकते हो दूसरे सिस्टम में या फिर सराउंडिंग में आपका जो है हीट ट्रांसफर हो सकता है। इसको हम जो है कैसा वॉल बोलेंगे, डायथर्मिक बाउंड्री बोल सकते हैं। उसके बाद दूसरा जो आता है वो है आडियाबेटिक, ठीक है, आडियाबेटिक।
Wall. Adiabatic wall in the sense non conducting, क्या नॉन कंडक्टिंग वॉल, इसको हम ऐसा कह सकते हैं। और एडियाबैटिक वॉल का जो मेन पर्पस होता है वो है, आप ये समझ ही गए होंगे, heat can not be transfer, heat can not be transfer. कहां पर ट्रांसफर्ड, कहां पर, किसी और बॉडी में या फिर किसी दूसरे सिस्टम में, है ना। तो हीट जो है, अगर हम मैंने एडियाबैटिक वॉल बना दिया, आप समझ लो कि ये एक सिस्टम है और इस सिस्टम में मैंने एक एडियाबैटिक वॉल बना दिया, इस सिस्टम में लगा दिया, तो उस कंडीशन में इस सिस्टम के अंदर जो भी हमारे पास हीट होगा, क्योंकि कोई भी सिस्टम है उस सिस्टम का एक पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है, उस सिस्टम का एक पर्टिकुलर प्रेशर होता है, उस सिस्टम का एक पर्टिकुलर वॉल्यूम होता है। आप समझ सकते हो उस सिस्टम का पर्टिकुलर एक वॉल्यूम होता है। तो उस कंडीशन में जो है ये हमारा जो है क्या होगा, बिल्कुल भी बाहर इसके जो हीट है, तो हमारा जब हम ऐसे एडियाबैटिक वॉल इसमें लगा देंगे तो उस कंडीशन में हीट जो है ट्रांसफ़र होकर के बाहर नहीं आएगा। समझ में आ? तो ये तो हम जानते हैं बेसिकली कि सिस्टम के कुछ प्रॉपर्टीज़ होते हैं, जैसे कि टेम्परेचर, प्रेशर और उसके वॉल्यूम, ठीक है, ये चीज़ हम जानते हैं और पहले भी हमने डिस्कशन कर लिया। तो I think आप लोगों को जो वॉल्स है, थर्मोडायनेमिक वॉल्स, इसमें दो ही ऐसी वॉल्स, ऐसी बाउंड्रीज है जिसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा स्टडी करनी पड़ती है, क्योंकि इसको हम हर जगह यूज़ करने लग जाते हैं, है ना। अभी जैसे zeroth law हम पढ़ेंगे ना तो यहाँ पर बहुत यूज़ करेंगे। अच्छा, उसके बाद आता है हमारा thermal equilibrium, ठीक है। अब देखिए हम thermal equilibrium को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, है ना। जब हमने थर्मोडायनेमिक equilibrium पढ़ा था, आप लोगों ने अगर वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग एक बार देख लीजिए कि जो थर्मोडायनेमिक equilibrium है, जो equilibrium of state of equilibrium हम कह सकते हैं, वो हमारा क्या होता है, ठीक है। अब वहां पर तो मैंने thermal equilibrium को डिस्कशन किया था, बट zeroth law को समझने के लिए thermal equilibrium को एक दूसरे अप्रोच से हमें समझनी पड़ेंगी। अब दूसरा अप्रोच क्या है मैं आप लोगों को समझा देता हूं। thermal equilibrium मतलब ये है, आप सीधा समझ लीजिए, वहां से वीडियो देखेंगे तो आपको डेफिनेशन वगैरह क्लियर हो जाएगा। बट thermal equilibrium ऐसा होता है कि अगर कोई बॉडी है, उस बॉडी का टेम्परेचर जो है आपका अनचेंज रहे एंटायर प्रोसेस में, ठीक है, एंटायर प्रोसेस में आपका जो बॉडी है उसका टेम्परेचर क्या है, अनचेंज रहे या फिर रिमेन्स कांस्टेंट, ठीक। अब कोई भी बॉडी है, जैसे ये बॉडी है, इस बॉडी का जो टेम्परेचर है वो हमारा अनचेंज कैसे रहेगा, वो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि ये जो बॉडी है इस बॉडी का टेम्परेचर अनचेंज कैसे रहेगा। देखिए इसका टेम्परेचर, अब इसके अंदर कोई आप समझ लो कि इसके अंदर कोई गैस भरा हुआ है, ठीक है, ये कंटेनर या फिर सिलेंडर आप जो भी समझ सकते हो, इसके अंदर कोई गैस भरा हुआ है और उस गैस का कुछ टेम्परेचर है टी। अभी टेम्परेचर कांस्टेंट कैसे रहेगा? अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है इस सिस्टम का, इस बॉडी का, तब हम ये कह सकते हैं ना कि ये जो सिस्टम है वो हमारा thermal equilibrium है। डेफिनेशन में तो हमने यही देखा था कि किसी बॉडी है, कोई बॉडी है, उसका जो टेम्परेचर है पूरे एंटायर प्रोसेस में जो है क्या रहे, वो उसका जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहे, है ना, या फिर अनचेंज रहे, तो उस कंडीशन में उसको हम thermal equilibrium बोलते हैं। अब इसको टेम्परेचर, इसके टेम्परेचर को जो है कांस्टेंट रखने के लिए हम क्या करेंगे, इन जनरली इस सिस्टम का जो वॉल है, मैंने आपको बताया था ना कि हीट आपका ट्रांसफर नहीं हो सकता है। अगर हम इसके वॉल को क्या कर दे, एडियाबेटिक वॉल में कन्वर्ट कर दे, है ना, तो उस कंडीशन में एडियाबेटिक वॉल में जब हम कन्वर्ट कर देंगे तो उस कंडीशन में इसके जो हीट है वो हमारा क्या होगा, ट्रांसफ़र नहीं होगा, यानी कि कांस्टेंट रहेगा पूरे एंटायर प्रोसेस में। अब जब हम बात कर रहे हैं thermal equilibrium की, क्योंकि आप लोगों ने चार्ल्स और बॉयल्स लॉ पढ़ा होगा, टेम्परेचर टोटली डिपेंड करता है उसके प्रेशर, उसके वॉल्यूम पर, है ना। टेम्परेचर अगर किसी भी बॉडी का चेंज हो रहा है तो उस कंडीशन में उसके प्रेशर भी चेंज होगा और उसके वॉल्यूम भी चेंज होगा। बट अगर मैं इस बॉडी की बात करूं, ये जो है हमारा एक thermal equilibrium बॉडी है, बट यहाँ पर जो है ये जो वॉल्स है वो हमारा कैसा वॉल है, एडियाबेटिक वॉल है। कैसा वॉल है, एडियाबेटिक वॉल। अब एडियाबेटिक वॉल क्या होता है, नॉन कंडक्टिंग होता है, जिससे कि हीट आपका क्या हो, ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है। अगर हीट जो है कांस्टेंट है तो उस कंडीशन में उसके प्रेशर भी कांस्टेंट रहेगा और उसके वॉल्यूम भी हमारा 100% है कि कांस्टेंट रहेगा। तो अब थोड़ा सा डेफिनेशन को हम चेंज करने वाले हैं। जो हमने पढ़ा था कि thermal equilibrium में जो उसके टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट रहता है, बट अभी हम जो है इन तीनों को इंक्लूड करेंगे। कैसे? कोई भी बॉडी है उसको हम thermal equilibrium में कहेंगे अगर उसके टेम्परेचर, उसके प्रेशर, उसके जो वॉल्यूम है with respect to time, the passage of time, है ना, अगर हम कहें कि ये कांस्टेंट है, any system is said to be thermal equilibrium if the temperature of the system, the pressure of the system and the volume of the system is remains constant। ठीक है, एंटायर प्रोसेस में उसके जो वॉल्यूम है, टेम्परेचर, ये तीनों चीज जो है अगर कांस्टेंट रहा तो हम उस बॉडी को क्या कहेंगे, वो thermal equilibrium में। क्लियर हुआ? अच्छा, अब बात हम करते हैं कि कोई भी, ये तो हमने चलिए एक बॉडी लिया है, सिंगल बॉडी है, तो ये तो हमें पता है कि भाई अगर इसके टेम्परेचर जो है सराउंडिंग में ट्रांसफ़र ही नहीं हो पा रहा है किसी तरह से, तो ये कांस्टेंट है, तो ये thermal equilibrium है। तो क्या अगर दो बॉडी है और दो बॉडी जो है एक साथ हम रखें तो क्या वो जो है हमारा thermal equilibrium में होगा? देखिए दो बॉडी है, ये वाला, ठीक है, और एक बॉडी ये है, और इसके जो वॉल है वो भी हमारा किस प्रकार का है, जो है सॉरी यार गलत बन रहा है इसमें थोड़ा सा, इसको हम इस प्रकार से बना लेते हैं, ठीक है। ये भी हमारा किस प्रकार का वॉल्स है, जो है नॉन कंडक्टिंग वॉल है, यानी कि कौन सा, एडियाबैटिक वॉल, ठीक है। ये एडियाबैटिक वॉल हो गया चारों तरफ से, और इसके जो बीच में ये जो वॉल है ये भी, अब इसके अंदर जो है कुछ गैस हमारे भरे हुए हैं, हम मान सकते हैं कि उस गैस का जो है पर्टिकुलर एक टेम्परेचर है। ये एक हमारा जो है ए है एक सिस्टम, और ये जो है एक सिस्टम है हमारा बी, ठीक है। तो इस सिस्टम का टेम्परेचर हम अगर TA मान लें और इसका प्रेशर जो है PA मान लें और इसका वॉल्यूम जो है हम इस गैस का PVA मान लें, और इस वाले जो बॉडी है इस वाले सिस्टम का, इसके अंदर भी गैस भरा हुआ है, तो उस गैस का टेम्परेचर हम TB मान लें और इसका प्रेशर PB मान ले और इसका जो वॉल्यूम है वो PVB मान ले। तो क्या हम कह सकते हैं कि ये जो है दो बॉडी है, ये दोनों बॉडी आपस में क्या है, thermal equilibrium में है। ऑब्वियसली बात है, हम अगर देखें तो इसके यहाँ से जो है ना हीट ट्रांसफर हो रहा है ना कुछ, अगर हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा तो उसका प्रेशर, उसके वॉल्यूम ऑब्वियसली कांस्टेंट रहेगा, वो भी चेंज नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि ये जो ए बॉडी है वो हमारा कैसा है, thermal equilibrium है, और बी बॉडी जो है ये भी thermal equilibrium है, और इन दोनों को हमने सेपरेट किस वॉल से किया है, एडियाबैटिक वॉल से हमने क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया। तो उस कंडीशन में भी ये जो है हमारा कैसा रहेगा, thermal equilibrium में रहेगा। अच्छा, यहाँ पर तो हमने जो है दोनों बॉडी जो है टेम्परेचर की अगर मैं बात करूँ, अगर सेम भी लिया दोनों का, ठीक है, दोनों बॉडी का टेम्परेचर आप समझ लो कि जो TA है और TB जो है दोनों हमारा क्या है, बराबर है, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि बराबर है, या फिर हम इसको TA TB ना लेकर के हम इसका भी T और इसका भी T ले लेते हैं, प्रेशर भी इसका P ले लेते हैं, इसका भी ले लेते हैं, इसका भी सिमिलरली यही चीज़ हम ले लेते हैं, तो तब भी तो जो है ये हमारा चेंज नहीं हो रहा है, टेम्परेचर कुछ भी हो XYZ, हमारा टेम्परेचर, प्रेशर और वॉल्यूम अगर चेंज नहीं हो रहा है किसी भी सिस्टम और बॉडी का, तो उसको हम thermal equilibrium में कहेंगे। मतलब दोनों ही सिस्टम को अगर हमने एक साथ जोड़ दिया, ठीक है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं अलग अलग पर्टिकुलर अगर हम स्टडी करें, जैसे हमने ए और बी करके लिया था, तब भी ये thermal equilibrium में होगा, ठीक है। अब जो है मैं एक केस और जो है यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा।
अगर कोई दो बॉडी है और उन दोनों बॉडी का जो टेम्परेचर है वो डिफरेंट है, कैसा है, डिफरेंट है, तो क्या वो thermal equilibrium में रह सकता है? ये चीज़ एक क्वेश्चन आता है कि क्या वो thermal equilibrium में हमारा हो सकता है। तो एक कंडीशन हम यहाँ पर जो है आप लोगों के सामने बताएंगे। देखिए दो हमारे पास सिस्टम है वैसे ही ये, ठीक है। अब इसके जो वॉल है वो हम ये मान के चलेंगे कि एडियाबैटिक वॉल है। कैसा? एडियाबैटिक वॉल है, ठीक है। अब इसके जो है हम यहाँ पर ये कहेंगे इसके बीच में जो दीवार है वो एडियाबैटिक नहीं है, ठीक है, वो कैसा है, डायथर्मिक है, डायथर्मिक वॉल। बट इसके जो बाउंड्रीज है साइड से वो हमारा किस प्रकार का है, एडियाबैटिक है, ठीक है। ये कैसा है, एडियाबैटिक। अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि इधर से तो हीट का बिल्कुल भी ट्रांसफर नहीं होगा। कैसा वॉल है ये, एडियाबैटिक, तो इधर से हीट का ट्रांसफर बिल्कुल भी नहीं होगा। बट हम अगर ये कहें कि ये जो बॉडी है इसका टेम्परेचर, ये एक हमारा ए है और ये एक सिस्टम हमारा बी है, इसके अंदर गैस भरी हुई है, इसके अंदर भी गैस है। तो इस ए बॉडी का, इस ए सिस्टम का जो टेम्परेचर है वो TA है, और इसका जो प्रेशर है वो PA है, और इसका जो वॉल्यूम है वो VA है। ऐसे ही सिमिलरली बी वाला जो सिस्टम है उसका जो टेम्परेचर है हम TB बोल लेते हैं, और उसका जो प्रेशर है वो PB बोल लेते हैं, और उसका जो वॉल्यूम है वो VB बोल लेते हैं। तो इस कंडीशन में आप देख रहे होंगे कि इसका टेम्परेचर, दोनों जो बॉडी है, इन दोनों बॉडी का जो टेम्परेचर है वो हमारा क्या है, डिफरेंट है। तो हम एक केस यहाँ पर मान लेते हैं कि जो टेम्परेचर है बी का वो टेम्परेचर ए से कम है, ए वाले बॉडी से आपका ज़्यादा है, सॉरी। तो क्या होगा, आपको पता है कि हीट जो है एक ज़्यादा टेम्परेचर वाले बॉडी से एक कम टेम्परेचर वाले बॉडी में क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है। उससे काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, ट्रांसफ़र होंगे। तो क्या होगा, हीट का जो फ्लो है वो इस बी वाले बॉडी से ए वाले बॉडी में आएगा। और कब तक, क्योंकि इसमें काइनेटिक एनर्जी होगा, ऑब्वियसली बात है, टेम्परेचर क्या है, वही काइनेटिक एनर्जी ही है उसका, है ना, उसके मॉलिक्यूल्स के काइनेटिक एनर्जी वही ट्रांसफर होकर के क्या हो जाएगा, इस ए में कंटिन्यूअसली फ्लो करेगा। और कब तक ट्रांसफर होगा, जब तक कि टेम्परेचर ऑफ ए और टेम्परेचर ऑफ बी दोनों जो है आपस में क्या हो जाए, इक्वल ना हो जाए, तब तक ये जो है ट्रांसफर होता रहेगा। अब एक कंडीशन ऐसा आएगा, क्योंकि हीट ट्रांसफर होकर के इसमें आ पा रहा है, क्यों आ पा रहा है, क्योंकि ये जो वॉल है वो कंडक्टिंग है, यानी कि डायथर्मिक वॉल है, ठीक है। अब ये जो दोनों का टेम्परेचर इक्वल हो गया है, अब क्या होगा, दोनों का अगर टेम्परेचर इक्वल हो गया है, देखिए स्टार्टिंग में टेम्परेचर के साथ साथ देखिए वॉल्यूम और प्रेशर दोनों ही चेंज होता है। ये आप लोगों ने जो है चार्ल्स और बॉयल्स लॉ, ये सब चीज़ें आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उसमें आपको पता होगा कि टेम्परेचर और वॉल्यूम, सॉरी टेम्परेचर अगर चेंज हो रहा है तो उसके इफेक्ट पर पड़ेगा इसमें, ठीक है, किस पे, उसके प्रेशर पर, उसके वॉल्यूम पर, ये चीज़ है। तो इसके प्रेशर और वॉल्यूम भी धीरे धीरे जो है टेम्परेचर के साथ जो है क्या होगा, चेंज होगा। और एक टाइम ऐसा आएगा जब दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा तो उनके प्रेशर वॉल्यूम दोनों ही इक्वल हो जाएंगे। और हमने क्या पढ़ा था कि thermal equilibrium तब कहेंगे जब किसी बॉडी का टेम्परेचर, प्रेशर और उसके वॉल्यूम अनचेंज रहे। बट स्टार्टिंग में हमने देखा कि अनचेंज दोनों का जो है क्या था, चेंज हो रहा था। इसका जो टेम्परेचर है, इसका जो काइनेटिक, इसके जो मॉलिक्यूल्स है, बी वाले में जो गैस है उसके जो मॉलिक्यूल्स है उसके काइनेटिक एनर्जी ट्रांसफर हो रहा था। तो ट्रांसफर कुछ टाइम तक हुआ, जब दोनों का टेम्परेचर इक्वल आ गया तब तो ट्रांसफर नहीं हो रहा है, तब उसके प्रेशर भी मेंटेन हो गया और उसके वॉल्यूम भी मेंटेन हो गया। तो जब दोनों मेंटेन हो गया उसके बाद तो कोई प्रोसेस नहीं हो रहा है उसमें, है ना, ना उसके टेम्परेचर ट्रांसफर हो रहा है ना उसके वॉल्यूम, क्या बन गया फिर, कांस्टेंट रह गया। अब हम जो है एक समय ले लेते हैं, कोई भी एक टाइम ले लेते हैं, 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, या फिर इनफाइनाइट हम कोई टाइम ले लेते हैं, बिल्कुल चेंज ही नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि इसके बाहर तो नहीं आ पा रहे, ये सारे एडियाबैटिक वॉल्स से बंद है। तो ये भी इस कंडीशन में जब दो बॉडी का टेम्परेचर डिफरेंट हो तो उस कंडीशन में हम हाँ ये कह सकते हैं कि ये जो है thermal equilibrium में होगा। कब होगा? जब इनके बीच में, दो बॉडी के बीच में हमारा जो वॉल है वो कैसा हो, डायथर्मिक हो या फिर कंडक्टिंग वॉल्स हो, ठीक है। कंडक्टिंग वॉल से दोनों बॉडी को हम क्या कर रखे, सेपरेट कर रखे, तब जा करके कंडीशन नहीं है। यहाँ जो हमने एक कंडीशन दो कंडीशन हमने जो डिस्कशन किया था, इसमें जो देखिए पहला तो ये सिंगल बॉडी है, सिंगल बॉडी का तो आपको बहुत सिंपल है समझना। जब हमने दो बॉडी को एक साथ लिया और उनके बीच का जो वॉल है वो एडियाबैटिक लिया, तब भी हमने देखा सेपरेटली अगर इन दोनों का टेम्परेचर हम देखें सेम तो ये रिमेन कांस्टेंट था पूरे एंटायर प्रोसेस में। बट जब इस कंडीशन में आए तो दोनों का टेम्परेचर डिफरेंट था, बट दोनों सिस्टम को हमने एक साथ रखा, लेकिन उनको सेपरेट किससे किया हमने, डायथर्मिक वॉल से किया। लेकिन कुछ टाइम तक तो चेंज हुआ उसके टेम्परेचर में, उसके प्रेशर, उसके वॉल्यूम, लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब वो कांस्टेंट हो गया और वो लाइफ टाइम के लिए आप समझ लो कि कांस्टेंट ही हो गया। तो उस कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि ये भी हमारा कैसा हो गया, thermal equilibrium हो गया है, ठीक है। अब जो है जब आपको इतना समझ में आया है तो अभी आपको zeroth law भी समझ में आएगा। तो चलिए देखते हैं एक बार कि zeroth law हमारा क्या होता है। Zeroth law law of thermodynamics, ठीक है। देखिए zeroth law क्या कह रहा है, zeroth law की मैं अगर बात करूं तो यहां पर भी सबसे पहले तो हम जो है दो बॉडी लेते हैं, ठीक है, दो बॉडी लेते हैं और उसके जो वॉल्स है वो किस प्रकार का वॉल्स है, कैसा वॉल है, नॉन कंडक्टिंग वॉल। और नॉन कंडक्टिंग वॉल्स को हम क्या बोलते हैं, एडियाबेटिक वॉल बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम बना लेते हैं अच्छे से। ये हम मान के चलते हैं कि इसके जो वॉल्स है वो एडियाबेटिक वॉल है, मतलब इस बॉडी के बाहर जो है हमारा जो हीट है वो बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं होगा। आप बॉडी के बाहर के जो पार्ट्स है उस पार्ट है, यानी कि जितना भी सिस्टम को छोड़ करके वो हमारा सराउंडिंग होता है। तो हम ये मान के चलते हैं कि इसके अंदर जो भी है दो बॉडी है, ठीक है, ये भी हमारा सेपरेट है किसके साथ, एडियाबेटिक वॉल के साथ। तो इसको हम लिख देते हैं एडियाबेटिक वॉल, एडियाबेटिक, ठीक है। और ये जो वॉल है बीच वाला, ये भी आपका कैसा वॉल है, एडियाबेटिक वॉल है। जो इस प्रकार से ये जो दिखाया ना मैंने, ये एडियाबेटिक है, ठीक है। या फिर आप ऐसा समझ लो कि इसको हम पूरा अगर जो है ब्लैक कर दें तो ये हमारा एडियाबेटिक वॉल में आ जाएगा, ठीक है। पूरा ऐसे पूरा कलर कर देता हूँ मैं तो ज़्यादा समझ में आएगा आपको, क्योंकि इसमें हम एक वॉल और लेंगे डायथर्मिक वाला भी। अब इसको हमने क्या कर दिया है, ऐसे क्लोज कर दिया है। ये एक हमारा जो है सिस्टम ए है और एक ये सिस्टम हमारा बी है, ठीक है। इस सिस्टम का टेम्परेचर हम TA मान लेते हैं और इस सिस्टम का टेम्परेचर हम TB मान लेते हैं। तो अगर इसका सिस्टम का टेम्परेचर TA है तो इसका प्रेशर क्या हो जाएगा, PA, और इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, VA। ऐसे ही सिमिलरली इस B वाले सिस्टम का टेम्परेचर TB होगा और प्रेशर PB होगा और इसके जो वॉल्यूम होगा वो VB होगा। ऐसा ही हम मान के चलते हैं। अब ये जो दो बॉडी है, इस दो बॉडी के साथ जो है हम इसको बाहर लिख लेते हैं, थोड़ा सा गैदरिंग हो रहा है, ए हो गया और ये बी हो गया। एक बॉडी हम जो है सी को कंसीडर करेंगे ऐसे इस प्रकार से, बट एक कंडीशन है कि ये जो बॉडी है इसको हमने सेपरेट किया है इस ए बॉडी और इस बी बॉडी के साथ एक डायथर्मिक वॉल के साथ। कैसा wall, diathermic wall, diathermic wall, और ये एडियाबेटिक वॉल, ठीक है। ये चीज यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट है समझना। अब क्या होगा, मैंने आपको बताया कि अगर कोई बॉडी है, एक दूसरा बॉडी है, उसके साथ अगर उसके बीच में हमारा जो वॉल है वो हमारा डायथर्मिक है, तो कुछ समय बाद हम देखते हैं कि इसके टेम्परेचर उसके टेम्परेचर कैसा हो जाता है, इक्वल में आ जाता है। कैसे आ जाता है, देखिए टेम्परेचर ऑफ ए जो है टेम्परेचर ऑफ सी के इक्वल हो जाएगा कुछ टाइम बाद, जैसा कि अभी दूसरे केस में हमने डिस्कशन किया था, सॉरी तीसरे।
तो ऐसा ही कुछ टाइम बाद हम ये देखेंगे कि B और C का जो टेम्परेचर है, temperature of B is equal to temperature of C होगा, दोनों का टेम्परेचर जो है इक्वल हो जाएगा। अब हमको ये दिखाना है, हम ये देखना चाह रहे हैं कि अगर ये टेम्परेचर कुछ टाइम बाद इसके इक्वल हो गया और ये टेम्परेचर कुछ टाइम बाद इसके इक्वल हो गया, तो हम ये चेक करना चाह रहे हैं कि क्या ए और बी का टेम्परेचर इक्वल हुआ, ए और बी का टेम्परेचर इक्वल हुआ। देखते हैं। देखिए, क्योंकि चेक इसलिए करना पड़ रहा है हमें क्योंकि ए और बी के बीच में जो हमारा वॉल है, जो इसके बाउंड्री है, वो किस प्रकार का है, एडियाबैटिक है। और हमें पता है कि इसके इधर से इधर तो हीट का ट्रांसफर बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से नहीं हो रहा है यहाँ से, तो अगर नहीं हो रहा है तो क्या इसके टेम्परेचर जो है इक्वल हुआ। अब इसको समझने के लिए हम एक केस और स्टडी करेंगे। देखिए ये हमारे पास सिस्टम है, ठीक है, वही सेम हम बना लेते हैं ये। अब हम क्या करेंगे, ये तो सी हो गया। अब ये जो वॉल है ना, इस दीवार को हम क्या करते हैं, हटा करके यहां पर हम जो है कौन सा वाला वॉल, ये डाइथर्मिक वॉल लगा देते हैं, डाइथर्मिक वाला। अब डाइथर्मिक वॉल लगाने के बाद क्या होगा, हमें पता है कि अगर दोनों का टेम्परेचर डिफरेंट है तो डाइथर्मिक वॉल से जो है हीट ट्रांसफर होगा, जिसका ज़्यादा होगा उसके तरफ से जो उसके मॉलिक्यूल्स होंगे, उसके गैसेस के मॉलिक्यूल्स होंगे, उसके काइनेटिक एनर्जी कम टेम्परेचर वाले बॉडी के तरफ जो है क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा। तो जब हमने इस एडियाबैटिक वॉल के प्लेस पर इंसर्ट किया किसको, डाइथर्मिक वॉल को, तब हमने देखा कि इसके हीट जो है इधर से इधर बिल्कुल भी ट्रांसफर नहीं हो रहा है। अच्छा, हीट ट्रांसफर कब होता, जब दोनों के टेम्परेचर डिफरेंस होते, टेम्परेचर में डिफरेंट होते, दोनों का टेम्परेचर अलग अलग होता, तभी जाकर के ज़्यादा वाले में से कम वाले में ट्रांसफर होता, ऑब्वियसली बात है। बट ऐसा नहीं मिला है हमें, ठीक है। जब हमने इसके टेम्परेचर को देखा, इसके इक्वल हो गया टीसी के, और टीबी का टेम्परेचर टीबीसी के इक्वल हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, इसको जो है हमने इस वॉल को हटा करके इसको डायथर्मिक किया। तो डायथर्मिक होने के बाद जो है इसके एनर्जी जो है एक दूसरे में ट्रांसफर नहीं हुआ, हीट जो है ट्रांसफर नहीं हुआ। और ऐसा क्यों नहीं हुआ, क्योंकि पहले से ही जो ए है टेम्परेचर और बी का टेम्परेचर, जब हमारा इसका टेम्परेचर इसके इक्वल हो गया, इसका टेम्परेचर इसके इक्वल हो गया, तो इसका टेम्परेचर पहले से ही इक्वल हो गया है।
जब हमने इस डायथर्मिक वॉल को यहाँ पर प्लेस किया तब हमें ये चीज़ पता लग रहा है। कैसे? क्योंकि इसमें से अगर हीट बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये दोनों का टेम्परेचर क्या है, इक्वल है, तभी नहीं हो रहा है। तो यही चीज़ जो है zeroth law thermodynamics का कहता है कि अगर कोई भी दो बॉडी को हम जो है एडियाबेटिक वॉल के साथ सेपरेट करें और एक तीसरा बॉडी ले, तो अगर ए का टेम्परेचर बी सी के टेम्परेचर से के साथ इक्वल है और बी का टेम्परेचर सी के टेम्परेचर के साथ इक्वल है, तो ए का टेम्परेचर बी के टेम्परेचर के साथ भी इक्वल हो जाएगा। तो यही जो है हमारा थर्मोडायनेमिक का zeroth law कहता है, ठीक है ना। तो I think zeroth law समझ में आ गया है। एक छोटा सा डेफिनेशन है वो मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूँ, क्योंकि एग्जाम में अगर आ जाए तो आप उसको लिख के ज़रूर आइएगा, ठीक है। सो चलिए देखते हैं। तो देखिए zeroth law क्या कहता है। Zeroth law state that if two bodies are in thermal equilibrium with the third body they are also equilibrium with each other, ठीक है। तो वही चीज़ है कि अगर एक बॉडी का टेम्परेचर TA जो है TC के इक्वल हुआ एंड TA जो है TB जो है TC के इक्वल हुआ, तो TA जो है हमारा TB के इक्वल हो जाएगा और ये जो है TC के भी इक्वल हो जाएगा। तो ये ही जो है हमारा zeroth law है thermodynamics का, ठीक है। I think clear हो गया है आपको thermodynamics का zeroth law, ठीक है। वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी आप लोग साथ में प्रेस कर दे, ठीक है। और वीडियो सही लगे तो इसको लाइक करना, ठीक है। और अगले वीडियो में हम जो है फर्स्ट लॉ को डिस्कशन करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके कुछ बेसिक एग्जाम्पल भी देखेंगे, एप्लीकेशंस देखेंगे। So thanks for watching this video.